Have a good day to all of you dear students. आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। प्यारे बच्चों, दिवाली दीपों का त्योहार है, इसलिए स्वयं की सुरक्षा के साथ-साथ हमें अपने पर्यावरण की सुरक्षा का भी ख्याल रखना चाहिए। इसलिए वे पटाखे छुड़ाएं जिनमें रोशनी हो, ना कि पर्यावरण दूषित हो और ना ही धमाके हों। इन सभी से ऊपर आप अपनी सुरक्षा का ख्याल अवश्य रखें। दीपावली की शुभकामनाओं के साथ आज की वीडियो में हम दीपावली पर निबंध लिखेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। दीपावली के निबंध की शुरुआत हम दीपावली के अर्थ से करेंगे। दिवाली, जिसे दीपावली के नाम से भी जाना जाता है, भारत और दुनिया भर में रहने वाले हिंदुओं के सबसे पवित्र त्योहारों में से एक है। दीपावली संस्कृत के दो शब्दों से मिलकर बना है, दीप और आवली। दीप का अर्थ होता है दीपक तथा आवली का अर्थ होता है श्रृंखला, जिसका मतलब हुआ दीपों की श्रृंखला या दीपों की पंक्ति। दीपावली का त्योहार कार्तिक मास के अमावस्या के दिन मनाया जाता है। यह त्योहार दुनिया भर के लोगों द्वारा बहुत उत्साह के साथ मनाया जाता है। हालांकि इसे हिंदू त्योहार माना जाता है, लेकिन विभिन्न समुदायों के लोग भी पटाखे और आतिशबाजी के जरिए इस उज्जवल त्योहार को मनाते हैं। आइए अब हम जानते हैं कि दीपावली त्योहार की तैयारी कैसे होती है। दीपावली त्योहार की तैयारियां दिवाली से कई दिनों पहले ही आरंभ हो जाती हैं। दीपावली के कई दिनों पहले से ही लोग अपने घरों की साफ सफाई करने में जुट जाते हैं, क्योंकि ऐसी मान्यता है कि जो घर साफ सुथरे होते हैं उन घरों में दिवाली के दिन माँ लक्ष्मी विराजमान होती हैं और अपना आशीर्वाद प्रदान करके वहाँ सुख समृद्धि में बढ़ोतरी करती हैं। दिवाली के नज़दीक आते ही लोग अपने घरों को दीपक और तरह-तरह के लाइट से सजाना शुरू कर देते हैं। आइए अब हम जानते हैं कि दिवाली में पटाखों का क्या महत्व होता है। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि दिवाली को रोशनी का त्योहार कहा जाता है। लोग मिट्टी के बने दीपक जलाते हैं और अपने घरों को विभिन्न रंगों और आकारों की रोशनी से सजाते हैं, जिसे देखकर कोई भी मंत्रमुग्ध हो सकता है। बच्चों को पटाखे जलाना और विभिन्न तरह के आतिशबाजी जैसे फुलझड़ियाँ, रॉकेट, फव्वारे, चक्री आदि बहुत पसंद होते हैं। आइए अब हम ये भी जान लेते हैं कि दिवाली का इतिहास क्या है, अर्थात दिवाली क्यों मनाते हैं।
हिंदुओं के अनुसार दिवाली के दिन ही भगवान श्री राम चौदह वर्षों के वनवास के बाद अपनी पत्नी सीता, भाई लक्ष्मण और उनके उत्साही भक्त श्री हनुमान के साथ अयोध्या लौटे थे। अमावस्या की रात होने के कारण दिवाली के दिन काफी अंधेरा होता है, जिस वजह से उस दिन पूरे अयोध्या को दीपों और फूलों से श्री रामचंद्र के लिए सजाया गया था, ताकि भगवान राम के आगमन में कोई परेशानी न हो। तब से लेकर आज तक इसे दीपों का त्योहार और अंधेरे पर प्रकाश की जीत के रूप में मनाया जाता है। इस शुभ अवसर पर बाजारों में गणेश जी, लक्ष्मी जी, राम जी आदि की मूर्तियों की खरीदारी की जाती है। बाजारों में खूब चहल-पहल होती है, जैसा कि आजकल आप लोग देख रहे होंगे। लोग इस अवसर पर नए कपड़े, बर्तन, मिठाइयाँ आदि खरीदते हैं। हिंदुओं द्वारा देवी लक्ष्मी की पूजा की जाती है, क्योंकि व्यापारी दिवाली पर ही नए बही खाते की शुरुआत करते हैं। साथ ही लोगों का मानना है कि यह खूबसूरत त्योहार सभी के लिए धन, समृद्धि और सफलता लाता है। लोग दिवाली के त्योहार के दौरान अपने परिवार, दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ उपहारों का आदान-प्रदान करने के लिए तत्पर रहते हैं। आइए अब हम चर्चा करते हैं कि दीपावली से जुड़ी सामाजिक कुरीतियाँ क्या-क्या हैं। क्योंकि हर सिक्के के दो पहलू होते हैं, अगर अच्छाई होती है तो साथ में बुराइयां जुड़ ही जाती हैं। दिवाली जैसे धार्मिक महत्व वाले पर्व को भी कुछ असामाजिक तत्व अपने निरंतर प्रयास जैसे मदिरापान, जुआ खेलना, टोना टोटका करना और पटाखों के गलत इस्तेमाल करने से खराब करने में जुटे रहते हैं। अगर समाज में दिवाली के दिन इन कुरीतियों को दूर रखा जाए तो दीपावली का पर्व वास्तव में शुभ दीपावली हो सकेगा। चलिए अब हम निष्कर्ष तक तो पहुंच ही चुके हैं, यानी nibandh lekhan में जिसे हम उपसंहार कहते हैं। प्यारे बच्चों, दीपावली अपने अंदर के अंधकार को मिटाकर समूचे वातावरण को प्रकाशमय बनाने का त्योहार है। बच्चे अपनी इच्छानुसार बम, फुलझड़ियां तथा अन्य पटाखे खरीदते हैं और आतिशबाजी का आनंद उठाते हैं। हमें इस बात को समझना होगा कि दीपावली के त्योहार का अर्थ दीप, प्रेम और सुख समृद्धि से है, इसलिए पटाखों का इस्तेमाल सावधानीपूर्वक और अपने बड़ों के सामने रहकर करना चाहिए। दीपावली का त्योहार हमें हमेशा आगे बढ़ने की प्रेरणा देता है। दीपावली का त्योहार सांस्कृतिक और सामाजिक सद्भाव का प्रतीक है। इस त्योहार के कारण लोगों में आज भी सामाजिक एकता बनी हुई है। हिंदी साहित्यकार गोपाल दास नीरज ने भी कहा है, जलाओ दिए पर रहे ध्यान इतना, अंधेरा धरा पर कहीं रह न जाए।
इसलिए दीपोत्सव यानी दीपावली पर प्रेम और सौहार्द का बढ़ावा देने के लिए प्रयत्न करते रहना चाहिए। इन पंक्तियों में अंधेरे का अर्थ सचमुच अंधेरा ही नहीं है। प्यारे बच्चों, हमें अपने हृदय से घृणा, ईर्ष्या, द्वेष रूपी अंधकार को मिटाकर प्रेम और सद्भाव रूपी प्रकाश को फैलाना चाहिए। यही इसका अर्थ है। डियर स्टूडेंट्स, आज के लिए इतना ही। हम मिलेंगे अगले वीडियो में, लेकिन इस त्योहार के बाद। प्यारे बच्चों, आपको और आपके परिवार को मेरी तरफ से और मेरे पूरे परिवार की तरफ से शुभ और सुरक्षित दीपावली। जय महालक्ष्मी।